स्वागत है आपका Indian Youth Actors चैनल में। आप सभी हमें इतनी सारी कहानियाँ भेज रहे हैं, आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। आप इसी तरह से हमें अपनी कहानियाँ भेजते रहिए और हम उस पर काम कर सबको सुनाते रहेंगे। आज जो कहानी भेजा है उसका शीर्षक है तीसरी गली का आखिरी मकान, लिखा है अमितेश ने। यहाँ तीसरी गली में जो मकान है वही जहाँ वो शायर रहता है। अरे दाढ़ी वाला नहीं, वो जो अब मुझमुंडा हो गया है, पहुंचा दो जरा वहां। और चचा से इतना कहते ही राजा राम चल पड़ा कोरियर वाले के साथ। अभी कोई एक आधा साल हुआ होगा, एक पागल सा लड़का जिसमें से सिगरेट की तीखी गंध आ रही थी, आंटी के पास आया और बोला, कमरा मिलेगा? आंटी बोली, है तो। लड़का बोला, किराया? आंटी ने कहा, तेईस सौ रुपये, सौ रुपय पानी का अलग और बिजली का सात रुपये यूनिट, मीटर अलग है कमरे का, एक से ज्यादा न रहना। और सुनो, जो करना है कमरे में करना, पड़ोसियों को समस्या नहीं होनी चाहिए, नहीं तो कमरा खाली करा लूंगी। आगे आग लगे इन पड़ोसियों में, कब से आएगा? लड़का बोला, अभी से। आंटी ने लड़के को फिर से देखा, और सामान कहाँ है? लड़के ने रिक्शे की ओर इशारा किया और सामान लाने चला गया। ये औरत भी बड़ी दिलचस्प थी, पड़ोसियों से एक ना बनती थी इसकी। बी ए पास, तीन भर टी वी से चिपकी रहती, घर में बस पति, बच्चे नहीं थे। कोई कहता था कि बाँझ है, कोई कहता पति पत्नी में लड़ाई से पेट में बच्चा मर गया, फिर माँ न बन सकी बेचारी। बस एक चच्चा से बतियाती थी। करीब सत्तर साल के चच्चा सदियों से इस गली में रहते आए हैं। जिसने देखा, जब देखा राजा राम की दुकान पर। चच्चा को गली मोहल्ले शहर देश की सभी कहानियां पता है। चच्चा पर हर मर्ज की दवाई भी थी। कोई भी किस्सा आपके पास हो वो चच्चा के साथ हो चुका होता था। कहते थे कि चच्चा की बीवी किसी के साथ भाग गई थी, सो चच्चा पागला आ गए थे और तब से संत जैसा बर्ताव करने लगे। ऐसा कोई न था जो चच्चा से दुआ सलाम किए बिना निकलता हो। सो आंटी भी बोलती थी चच्चा। चच्चा राजा राम की दुकान पे हमेशा बैठ जाते थे और एक बंडल की माचिस निकालकर राजा राम उनके लिए रख देता था। राजा राम दुकान में तब से है जब से शायद चच्चा संत हुए होंगे। दोनों बिना कहे एक दूसरे की बात समझ जाते। बस अंतर इतना था कि राजा राम घिस्सा खाता और चाचा पीते बीड़ी। आंटी ने सुबह देखा अखबार पड़ा था दरवाजे पर, वो लड़का उठा रहा है जो कल ही आया है। आंटी ने पूछा, लड़के तुमने चालू किया अखबार? लड़के ने हाँ में सर हिला दिया। आंटी मुस्कुराई। लड़का अपने कमरे में चला गया। दोपहर में डाकिया आया तो खत आया। आंटी ने बड़े आश्चर्य से पूछा, किसके हैं?
डाकिया बोला, पता तो आप ही का है आंटी, पर नाम है किसी विभोर राव खुशहाल का। आंटी बोली, ये खुशहाल क्या है रे? डाकिया बोला, किसी शायर और को कमरा दिया है क्या आपने? आंटी सर खुजलाते हुए बोली, क्या पता रे, अभी दिया तो है एक लड़के को कमरा, दिन भर सिगरेट पीता है, कमरे से बाहर नहीं निकलता, रोक पूछ के आती हूँ। ए, तुम्हारा नाम विभोर है? आंटी ने खिड़की की दराज से झांक कर पूछा। हाँ, लड़के ने कहा। ये लो तुम्हारी चिट्ठी आई है, रोखी आवाज से आंटी ने कहा। लड़के ने डाकिया से चिट्ठी ली और कमरे में चला गया। अचानक आंटी की आवाज़ फिर से आई, लड़के तुम लिखते हो क्या? लड़का बोला, हाँ। लड़के तुम क्या लिखते हो? आंटी ने फिर से पूछा। कहानी, गाने, कविता सब लिखता हूँ, लड़के ने कहा। और, और ये खुशहाल क्या है? आंटी ने कमरे को गौर से देखते हुए पूछा। ये मेरा उपनाम है, लड़के ने बोला। अच्छा, मैं भी बीए तक पढ़ी हूँ, आंटी ने कहा और मुस्कुरा दी। लड़का भी मुस्कुराने लगा। आंटी खुश थी। वो कब से चाहती थी कि उसके घर डाकिया आए, चिट्ठी आए, अखबार वाला आए। बचपन में उनके घर में चिट्ठी आती थी तो बाबूजी पढ़ने नहीं देते थे। फिर आया ये फोन, टुर्र टुर्र होते हैं, हलू हलू करते रहो बस। आंटी पहले से ज़्यादा खुश थी। अब कभी किताबें लाती तो कभी चिट्ठी। आंटी लड़के को देने से पहले खुद पढ़ लेती। लड़के को कोई फर्क ना पड़ता था इससे उसके कौन से जायदाद के कागज आते थे। शुभकामनाएं बस, सो पढ़ ले आंटी। पेट तो भर नहीं जाएगा उनका, वो तो रोटी से ही भरेगा ना। अब आंटी ने टीवी देखना कम कर दिया था और अब वो कविताएं गुनगुनाने लगी। पड़ोसने भी खुश रहने लगे थे आंटी से। अब आंटी थोड़ा ठीक से बात करती थी, यूं कहें कम से कम बात तो करती थी। ये लड़का, तुम अपना लिखा भी पढ़ने को दो। आंटी एक दिन सुबह सुबह कमरे में आकर लड़के से कहा। लड़के ने चुपचाप एक किताब लाकर दी। दरवाजे का दर्द, लेखक विभोर राव खुशहाल। अच्छा नाम है लड़के, किताब का भी और तेरा भी। आंटी किताब लेकर चली गई। आंटी दो दिन बाद फिर आई, ले तेरी किताब, अच्छा लिख लेता है रे तू। आंटी ने लड़के को देखकर बोला। लड़का चुप रहा। क्या हुआ, आज तू बहुत उदास है रे? आंटी ने फिर पूछा। लड़का कुछ न बोला। आंटी आज पहली बार कमरे में आकर लड़के की बगल में बैठ गई और धीरे से बोली, पैसे नहीं हैं। लड़के ने हाँ में सर हिलाया। कितना कमा लेता है रे? आंटी ने पूछा। लड़के ने धीरे से कहा, पाँच हजार।
आंटी ने कहा, बस, ये दिन भर आंखें फोड़ता है और बस पांच हजार। तुझसे तो अच्छा राजा राम है जो बंडल और माचिस बेचकर घर चला लेता है। लड़के को ताना अच्छा ना लगा और उसने आंटी को गुस्से से देखा। ऐसे क्या देखता है रे, चल कोई बात नहीं, एक काम कर, मुझे हजार रुपये कम दे दिया कर और पानी के सौ रुपये भी मत दिया कर, आंटी ने अधिकार से कहा। लड़का बोला, पर आंटी। आंटी ने बीच में टोक दिया, जब कमाने लगे तो ज़्यादा दे देना, चल दूसरी किताब दे। लड़का मुस्कुराया और एक किताब लाकर दी। कहानी की आवाज़ लेखक रामदीन कलम। ये तुम लेखक सब पागल होते हो क्या? आंटी ने लड़के से पूछा। लड़का कुछ कहना चाहता था पर आंटी उठी और चली गई। आज अचानक रात को दो बजे लड़के की नींद खुल गई। लड़ाई की आवाज़ आ रही थी। आंटी जोर से अंकल को गालियां दे रही थी। अंकल आंटी को मार रहे थे शायद। भद्दी भद्दी गालियों के साथ चीखने की आवाज़। लड़का सो नहीं पाया। आंटी को देखने की इच्छा थी, सो जल्दी ही सुबह पानी मांगने पहुंच गया। आंटी एक बोतल पानी दे दीजिए, लड़के ने दरवाजे के बाहर से आवाज़ लगाई। आंटी ने एक बोतल पानी लाकर दिया। लड़के ने देखा आंटी की ओठ सूझे हैं और गालों पर उंगलियों के निशान हैं। आंटी एक दर्द के साथ मुस्कुराई और बोली, कभी कभी तेरी अंकल ज़्यादा पी लेते हैं, संभलती नहीं उनसे रे। आज जल्दी उठ गया रे तू? बस ऐसे ही भूख लगी थी, लड़के ने कहा। पराठे खाएगा? आंटी बोली। लड़के ने हाँ में सर हिला दिया। चल तू मैं कमरे में जा, मैं चाय और पराठे बनाकर लेकर आती हूँ। लड़का चला गया। आंटी चाय और पराठे लेकर आई। दोनों साथ साथ खाना खाने लगे। आंटी ने एक निवाला अपने हाथ से लड़के को दिया और अपनी आंखों से आंसू पोंछते हुए बोली, कौन कौन है तेरे घर में? लड़का बोला, माँ, बाबूजी, दीदी की शादी हो गई है। कभी मिलने नहीं जाता रे तू? आंटी ने पूछा। बाबूजी नाराज रहते हैं, मैं कमाता नहीं ना इसलिए। माँ को भी बात नहीं करने देते। लड़के ने भारी आवाज़ में कहा। चल कोई बात नहीं लड़का, सब ठीक हो जाएगा। आंटी ने यह कहकर लड़के को गले लगा लिया। अब जब भी आंटी कुछ खास पकवान बनाती, लड़के को दे जाती। उस दिन सुबह से ही लड़का सिगरेट पे सिगरेट पिए जा रहा था। आंटी देख रही थी, ये सातवां सिगरेट थी। आंटी ने लड़के से कहा, लड़के ये सिगरेट के पैसे तेरे पास आ जाते हैं, वैसे भूखा डाला रहता है। लड़के ने कहा, आंटी एक कहानी लिखनी है, समझ में नहीं आ रहा कहाँ से लिखूं, क्या लिखूं।
अच्छा, चचा को पहचानता है? आंटी ने पूछा। हाँ, लड़के ने कहा। उनसे बात कर, उस बुड्ढे को सब पता है रे, आंटी ने कहा। लड़का चाचा के पास जाने आने लगा। अभी दिन नई कहानियाँ लिखता है, दो अखबार में आई हैं। अब चचा बीड़ी की जगह सिगरेट पीते हैं। राजा राम लड़के का ब्रांड लेकर आया है। कुछ महीने और निकल गए। एक दिन लड़का कहीं जा रहा था। आंटी ने पूछा, कहाँ जा रहा है लड़के? आंटी, इंटरव्यू है, लड़के ने कहा। नौकरी करेगा? आंटी ने पूछा। हाँ, पैसे नहीं है बिल्कुल, और मुझे तो अपना घर बनाना है, लड़के ने कहा। ठीक है जा, आंटी ने मुस्कुराते हुए कहा। लड़का अब काम पर जाने लगा था। आंटी को किराया भी पूरा देता था। चच्चा की सिगरेट बाकायदा चालू थी। राजा राम दो चार और ब्रांड ले आया था। दो महीने बाद एक दिन शाम को फिर आंटी ने लड़के को रोक लिया। अब अखबार नहीं मंगाता रहा लड़के? आंटी ने पूछा। नहीं आंटी, पढ़ने का समय नहीं मिलता, लड़के ने कहा। अब किताबें भी आना कम हो गई है, आंटी ने पूछा। हाँ आंटी, पढ़ने को समय नहीं मिलता, लड़के ने कहा। खाना खाएगा रे, पराठे बनाए? आंटी ने पूछा। नहीं आंटी, खा कर आया हूँ, लड़के ने कहा। चल ठीक है रे लड़के, आंटी ने उदासी से कहा। लड़का चला गया। आंटी ने आज बहुत दिन बाद टीवी चालू कर ली। दस मिनट बाद बंद कर दी। तीन दिन बाद आंटी ने फिर दरवाज़ा, फिर आवाज़ दी, लड़के इस महीने के हिसाब में तुमने पाँच सौ रुपये ज़्यादा क्यों दिए हैं? आपने ही तो कहा था आंटी, जब कमाने लगे तो ज़्यादा दे देना, लड़के ने कहा। कितना कमाने लगा है रे? आंटी ने पूछा। बीस हजार रुपये आंटी, बीस हजार रुपये, और आने जाने का अलग से खर्चा भी, लड़का खुश होकर बोला। अच्छा है रे, अब तो बाबूजी खुश होंगे तुम्हारे, आंटी ने पूछा। हाँ, लड़के ने उदासी से कहा। तेरी अगली किताब कब आ रही है? आंटी ने उत्साह भरी निगाहों से पूछा। आंटी, अब किताब नहीं लिखूंगा, लड़के ने धीरे से कहा। क्यों रे? आंटी ने आश्चर्य से पूछा। समय नहीं मिलता अब, अब कौन सी रोटियां मिल जाती हैं लिखने से, और घर भी बनाना है ना आंटी, लड़के ने खींच कर उत्तर दिया। आंटी कुछ कहना चाहती थी पर लड़का उठा और चला गया। आंटी ने फिर टीवी चालू की और आधे घंटे देखती रही। आज सुबह रामराज ने आंटी को आवाज़ दी और कहा, आंटी कोई कोरियर वाला आया है, हमारे शायर साहब को पूछ रहा है। आंटी ने भड़क कर जवाब दिया, क्या शायर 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 लगा रखा है, शायर वायर यहाँ कोई नहीं रह रहता, उसका नाम विभोर है, यहाँ कोई शायर नहीं रहता, चल भग यहाँ से।
राजा राम चला गया और चच्चा को राजा राम ने ये बात बताई तो चच्चा ने कहा, ला रे राजा राम, बंडन निकाल, आज से अपनी सिगरेट बंद और तू भी सिगरेट लेना बंद कर दे। राजा राम ने चच्चा को बीड़ी दी और खुद से घिस्सा बनाने लगा। और वहाँ आंटी ने कोरियर वाले से पूछा, क्या मंगाया है लड़के ने? कोरियर वाले ने कहा, मोबाइल है आंटी। इतना सुनते ही आंटी ने लड़के को बड़ी कर्कश आवाज़ में आवाज़ लगाई, विभोर विभोर राव तुम्हारा कोरियर आया है। लड़के को आश्चर्य हुआ, आंटी आज नाम से बुला रही है। लड़का दौड़ कर आया और आश्चर्य से बोला, क्या आंटी? आंटी ने खुद को काबू करते हुए बोला, विभोर राव तुम्हारा कोरियर है और आज शाम तक मकान खाली कर देना। इतना बोलकर आंटी चली गई। विभोर उन्हें विस्मित भाव से देखता रहा। आंटी ने अपने कमरे में जाकर तेज आवाज़ में टीवी चला दी। लड़का जा चुका था। चचा अब बीड़ी पीते हैं, राजा राम घिस्सा खाता है और आंटी ने मकान किराए पर देने से बंद कर दिया है। अब उस तीसरी गली के आखिरी मकान से टीवी चलने की तेज आवाज़ आती रहती है। बस इतनी सी थी ये कहानी। दोस्तों, आप भी अपनी कहानी हमें भेज सकते हैं Indian youth actors at Gmail dot com पर। हमें आपके कहानियों का इंतज़ार रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।